जब जब इस धरा पर संकट आता है, असुरों का त्रास बढ़ने लगता है, तब पराशक्ति का प्रादुर्भाव होता है। वही शक्ति असुरों का संहार करती है। जब भगवान शिव जी ने कामदेव को जलाकर भस्म कर दिया तो उनकी भस्म जहां थी वह भस्म का गणेश भगवान ने एक पुरुष की आकृति बनाई। तो उनमें से एक श्रेष्ठ और कामदेव जैसा सुंदर पुरुष प्रकट हुआ। गणेश जी ने अपने वह पुरुष को गले लगाया और उनको आदेश किया कि शतरुद्री का पाठ करो, शिव जी की आराधना करो। तो गणेश जी के कहने पर वह पुरुष ने शिव जी की आराधना की। भगवान शिव जी प्रसन्न हुए, बहुत से अस्त्र शस्त्र दिए और साठ हजार वर्ष तक उनको राज्य शासन का अधिकार दिया। उसी समय ब्रह्मा जी भंड भंड ऐसा बोल रहे थे, तो उसका नाम रखा भंडासुर। भंडासुर श्रेष्ठ और पराक्रमी था, भगवान शिव की आराधना करता था। सभी लोग में ऐसी बात फैल गई, भगवान शिव जी भंडासुर को प्रसन्न हुए और भंडासुर को वरदान दिया। यहाँ दैत्य गुरु शुक्राचार्य को भी पता चल गया। शुक्राचार्य सभी दैत्यगणों के साथ आए और मयदानव की नगरी शोणितपुर का राजा भंडासुर को बनाया और उसका अभिषेक किया। अब भंडासुर श्रेष्ठ और उत्तम राज्य करने लगा। भगवान शिव की आराधना तो करता ही था, लेकिन श्रेष्ठ और उत्तम शासन करने लगा। उसके बाद भंडासुर की चार पत्नियां थी, लेकिन उनको संतोष नहीं था। एक स्वर्ग के वारांगना के साथ भंडासुर ऐसा व्यवहार करने लगा। तब दैत्यगण सब समुद्र में, पाताल में, अलग अलग लोग में चले गए, क्योंकि भंडासुर का बल इतना था, उसके सामने क्षण मात्र भी कोई टिक नहीं सकता था। देवतागणों को पता चला कि भंडासुर का बल कम हुआ है, उसका मोह वारांगना में लगा है, तो वह सब आए, नारद जी को प्रार्थना की, नारद जी हम क्या उपाय करें इस भंडासुर राक्षस का संहार करने के लिए। तब नारद जी ने बताया, आप पराशक्ति की उपासना करो। तो सभी देवता हिमालय में गए, मां शक्ति की आराधना की। लेकिन दैत्य गुरु शुक्राचार्य को पता चला, तो शुक्राचार्य ने कहा, भंडासुर, सब देवता मां पराशक्ति की आराधना कर रहा, अगर उनकी पूजा अनुष्ठान पूरा हो गया तो तुम्हारा वध हो जाएगा, उसकी पूजा में कुछ विघ्न डालो।
भंडासुर सभी दैत्यों को लेकर कैलाश में गया और सभी देवताओं को मारने के लिए जा रहा था। तब आद्य शक्ति अंबा ने, ललिता अंबा देवी ने एक ऐसी अलंग्य दीवार खड़ी कर दी। भंडासुर ने एक यश फेंका, लेकिन फिर भी दीवार टूट गई, फिर से खड़ी हो गई। दूसरा शस्त्र फेंका तो दीवार टूट गई, फिर से खड़ी हो गई। तो वहां से भंडासुर चला गया। अभी सभी देवता विचार करने लगे कि अगर भंडासुर यह दीवार को तोड़कर अंदर आ जाएगा तो हमें मार देगा। उनसे तो श्रेष्ठ और उत्तम यही है कि भगवती की आराधना करके भगवती के सामने ही मर जाए। तो वह स्तुति के कारण भगवती पराम्बा प्रकट हो गई और पराम्बा प्रकट होने के कारण सभी ब्रह्मा, विष्णु, महेश, शिव जी वहां आ गए, ब्रह्मा जी भी वहां आ गए और वही पराम्बा का विवाह भगवान शंकर ऐसे कामेश्वर एक पुरुष प्रकट हुआ, उनके साथ पराम्बा का विवाह हुआ और सब विवाह में आनंद के साथ, उत्साह के साथ विवाह का उत्सव मनाने लगे। यहाँ भंडासुर का बल थोड़ा कम होता गया क्योंकि भगवान शिव की आराधना नहीं कर रहा था। तो अब भंडासुर भी सभी देवताओं को त्रास देने लगा। तब माँ आद्य शक्ति पराम्बा भगवती भी युद्ध करने लगी। उसके बाद भंडासुर ने अपने अंगों के अंदर से हिरण्याक्ष, हिरण्यकशिपु, रावण जैसे दैत्यों को निकाला। तब पराम्बा ने भी अपने हाथों के नाखून के अंदर से भगवान के दस अवतार नरसिंह, राम, कृष्ण, दुर्गा आदि को उत्पन्न किया और इस तरह से भंडासुर का वध कर दिया। इसी तरह से Maa lalita devi अम्बा प्रकट हुई। जब जब इस तरह पर असुरों का त्रास बढ़ने लगता है, दैत्यों को, मनुष्य को, ऋषि को, जब दैत्यगण त्रास देने लगते हैं, तभी महापराम्बा शक्ति प्रकट होती है और भक्तों का कल्याण करती है।